हेलो स्टूडेंट्स, तो प्लस टू क्लास का हमारे पास एक सैम्पल पेपर आ चुका है, सैम्पल टेस्ट अगस्त 2022 मैथमेटिक्स का। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आएंगे आपको। तो आ, हम इस पेपर का सोल्यूशन करने वाले हैं इस वीडियो में। पर सोल्यूशन करने से पहले पहले हम देख लेते हैं कि जो हमारे चैप्टर वाइज मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस तरह से किया गया है। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हो यहाँ पे Blueprint है, ये प्लस वन और प्लस टू मैथमेटिक्स दोनों क्लासेस का है, पर क्योंकि अब हम प्लस टू क्लास का ही यहाँ पे डिस्कस करेंगे और उसी का सैम्पल पेपर सॉल्व करने वाले हैं। रिलेशन फंक्शन फर्स्ट चैप्टर है जो आपका, उसमें टू मार्क्स वन मार्क्स के दो क्वेश्चन आएंगे। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में फोर क्वेश्चन आएंगे वन मार्क्स के और फोर मार्क्स के थ्री क्वेश्चन हैं। मैट्रिसेस में सिक्स क्वेश्चन आएंगे वन मार्क्स के और टू मार्क्स के थ्री क्वेश्चन, और ऐसे ही वेक्टर में फोर क्वेश्चंस आएंगे वन मार्क के एंड थ्री क्वेश्चंस आएंगे टू मार्क्स के। तो मैक्सिमम मार्क्स जो है आपके वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन में आने वाला है, उसके बाद मैट्रिसेस एंड उसके बाद वेक्टर में। तो जल्दी से हम सोल्यूशंस देख लेते हैं, हमारे जो हमारे पास सैम्पल पेपर है उसके सोल्यूशंस देख लेते हैं हम। पहले हमारे पास एमसीक्यू है। एमसीक्यू में हमारे पास है if A vector is any vector A cross A, then हम जानते हैं ए क्रॉस ए है जो वो हमारे पास साइन जीरो डिग्री बनेगा और साइन जीरो डिग्री जो है जीरो के इक्वल होता है, तो सी ऑप्शन इसकी राइट आंसर आ जाएगी। और सेकंड के लिए हमारे पास है A cross B is equal to A dot B, तो ए इसको हम लिखेंगे, हम जानते हैं क्रॉस प्रोडक्ट है जो साइन थीटा के इक्वल होती है और जो डॉट प्रोडक्ट है हमारी वो है वो कॉस थीटा के इक्वल होती है। तो हम देखेंगे इनसे ये कैंसिल हो गया, sine over cos tan theta is equal to one, यानी कि थीटा हमारा पाई बाय फोर के इक्वल आ जाएगा और हमारी ऑप्शन नंबर ए है जो राइट हो जाएगी। If A plus B is equal to C and A and B are matrices of order four by three, हम जानते हैं कि सेम ऑर्डर वाले ही आपस में प्लस होते हैं और जो उनका आंसर आता है वो भी वही मैट्रिक्स होता है, तो फोर बाय थ्री ऑर्डर का ही सी ऑप्शन इसमें राइट आ जाएगी। अब matrix which is a both symmetric and a skew symmetric, ये होता है जीरो मैट्रिक्स, तो फोर्थ क्वेश्चन का आंसर हमारा जीरो मैट्रिक्स है। The matrix A two zero zero two, ये एक स्केलर मैट्रिक्स है, तो बी ऑप्शन इसमें राइट आ जाएगी। हम जानते हैं कि किसी स्केलर मैट्रिक्स के लिए number of rows and column equal होंगी, तो हमारी सी ऑप्शन इक्वल आएगी m is equal to n, यानी number of rows equal to number of column के इक्वल, तो यानी कि स्केलर मैट्रिक्स है ये। इसमें दिया हमको A star B is equal to A upon A plus B, then हमने टू स्टार थ्री सॉल्व करना है, तो टू स्टार थ्री के लिए हम लिखेंगे टू ओवर टू प्लस थ्री, ये तो हमारे पास टू बाई फाइव बन जाएगा और हमारा ऑप्शन नंबर इसमें बी है जो वो सही हो जाएगा। Sine inverse x and cos inverse x, ये हमारा पाई बाय टू के इक्वल होता है, तो साइन पाई बाय टू हमारा वन बन जाएगा और हमारा ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट हो जाएगा। उसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हम जानते हैं जे क्रॉस ए के हमारा आई के बराबर होता है, तो आई क्रॉस ए आई बन गया ये, और के क्रॉस आई जो हमारा है वो जे के इक्वल होता है, तो जे क्रॉस जे बन जाता है ये, और जो आई क्रॉस जे के के इक्वल बन जाता है के क्रॉस के। हम जानते हैं ये तो सेम मैट्रिक्स अगर सेम से क्रॉस हो तो जीरो वेक्टर आ जाता है, तो जीरो वेक्टर इसमें फिलअप्स में आंसर आ जाएगा।
Tan inverse x is equal to, range क्या होती है इसकी, माइनस पाई बाय टू से लेकर पाई बाय टू के बीच में इसकी रेंज होती है tan इनवर्स एक्स की, तो ये हमारा फिलिप्स में आएगा। A B is equal to C और ए का हमको जो ऑर्डर दिया वो थ्री बाय फोर है, बी का हमने कैलकुलेट करना है और सी का थ्री बाय फाइव है। तो बी का अगर हम देखें तो इसके कॉलम और इसके रोज मिलते हैं तो फोर फोर बाय ये मैच करेगा तभी हमारा थ्री बाय फाइव आएगा। तो इसका मतलब बी का जो हमारा ऑर्डर होगा वो फोर बाय फाइव होगा, यानी कि फोर बाय फाइव इस फिलिप्स का आंसर आ जाएगा हमारे पास। tan इनवर्स एक्स हम जानते हैं ये tan इनवर्स है जो ये tan minus pi by five minus pi by four के इक्वल बनेगा, तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस पाई बाय फोर। उसके बाद हमारे पास है two i plus three j plus six k is forty nine. इसका मैग्नीट्यूड हमको पता है, इसका मैग्नीट्यूड ट्रू फॉल्स है ये, इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करेंगे तो two square plus three square plus six square, जो कि हमारे पास रूट फोर्टी नाइन आ जाएगा सेवन, जबकि यहाँ पे फोर्टी नाइन दिया है तो ये हमारा फॉल्स हो जाएगा। इसमें principal value of tan inverse tan two pi by three, तो हम जानते हैं ये tan inverse tan two pi by three को हम pi minus pi by three लिख सकते हैं, जो कि माइनस पाई बाय थ्री के इक्वल बनेगी, और यहाँ पे पाई बाय थ्री दिया गया यानी कि ये भी फॉल्स हो गया। The number of all possible matrices of order two by two is entities one और टू इज फोर. तो अगर टू बाय टू का ऑर्डर है हमारे पास तो ये टू रेज टू पावर हमारे पास फोर बनेगा, यानी कि सिक्सटीन जो है इसके पॉसिबल मैट्रिक्स बन सकते हैं, जबकि यहाँ पे फोर दिखा हुआ है तो ये भी फॉल्स है हमारा। हमसे पूछा गया है कि अगर एक फंक्शन रियल टू रियल है और इसमें f of x x square के इक्वल है, नाइदर वन और नॉर ऑन टू, इसमें बताना ये ट्रू है या फॉल्स है। तो ये ट्रू है क्योंकि जब इसको y is equal to x square onto के लिए लेंगे हम x square is equal to root y आ जाएगा, जो कि हमारे पास एक इमेजिनरी वैल्यू दे सकता है। अगर हम इसको वाई को आयोटा की फॉर्म में लेंगे तो ये हमारे पास ट्रू है। उसके बाद हमने एक कंस्ट्रक्ट करना है मैट्रिक्स, तो इसके लिए हम देख लेते हैं, हम इसको सॉल्व करना पड़ेगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं। हमारे पास एक टू बाय टू का मैट्रिक्स है, A one one, A one two, A two two and sorry A one two and A two two, और हमको कंडीशन दी है A I j is equal to two i minus three j का डिटर्मिनेंट। तो ए वन वन कैलकुलेट करेंगे अगर हम, तो ए वन वन के लिए हम two into one minus three into one, तो इन मॉडुलस की फॉर्म में लेंगे तो टू माइनस थ्री हमारे पास ये मॉडुलस की फॉर्म में वन ही आ जाएगा। ए वन टू के लिए हम लेंगे two into one minus three into two, तो ये हमारे पास बन जाएगा two minus six, it means ये फोर आ जाएगा हमारे पास। एंड ए सॉरी ये टू वन है, अगर हम यहाँ पे टू वन लेंगे तो two into two and three into one, तो ये हमारे पास फोर माइनस थ्री यानी कि वन के इक्वल आ जाएगा। एंड ए टू टू अगर हम लेंगे तो two into two minus three into two, तो ये हमारे पास बन जाएगा फोर माइनस सिक्स यानी कि माइनस टू जो कि प्लस टू बन जाएगा। और अगर इसका मैट्रिक्स बनाएंगे अगर हम तो ये हमारे पास वन फोर वन टू हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। तो ये था हमारा सेवनटीन्थ क्वेश्चन का आंसर। उसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन्थ क्वेश्चन। एटीन्थ क्वेश्चन में हमने शो करना है कि एफ ऑफ ए जीरो के इक्वल होगा, तो ये मैट्रिक्स को हमको सॉल्व करना पड़ेगा। तो हम इसकी स्टेटमेंट लिखते हैं। पहले हमारी स्टेटमेंट क्या है, इसमें स्टेटमेंट है ए हमको गिवन है, यहाँ पे एटीन्थ क्वेश्चन है ये, ए हमको गिवन है फोर थ्री टू वन, ये हमको गिवन है। और एफ ऑफ एक्स हमको दिया गया x square minus five x minus two, और हमने एफ ऑफ ए को जीरो प्रूव करना है। तो ये हमारे पास बनेगा a square minus five a minus two y is equal to zero, ये प्रूव करना है हमने। पहले हम ए स्क्वेयर कैलकुलेट करेंगे तो उसके लिए हमको ए डॉट ए करना पड़ेगा। तो ए हमारे पास है फोर थ्री टू वन, तो इसको फोर टू थ्री वन से ही मल्टीप्लाई करवाएंगे अगर हम, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, थ्री टू ज़ा हमारे पास सिक्स आ जाएगा, एंड ये फोर थ्री ज़ा हमारे पास ट्वेल्व बनेगा यहाँ पे next element, and three one ज़ा थ्री, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। देन उसके बाद टू फोर ज़ा एट एंड वन टू ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड वन वन ज़ा वन। तो हमारे पास ये जो मैट्रिक्स बन गया ये हमारे पास ट्वेंटी टू एंड ये बन गया फिफ्टीन, टेन एंड सेवन। अब हम इसको सॉल्व जब करेंगे हमारे पास इसमें ए स्क्वायर हमारे पास आ चुका है twenty two, fifteen, ten and seven, और फाइव ए मतलब कि हम इसको फाइव को ए से मल्टीप्लाई करवा देते हैं, ए हमारा ये फोर थ्री, तो ये फाइव ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन एंड फाइव वन ज़ा फाइव, और यहाँ पे आइडेंटिटी है टू जीरो जीरो टू। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे twenty two minus twenty minus two plus two आएगा जो कि ज़ीरो बन जाएगा, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन भी ज़ीरो, टेन माइनस टेन भी ज़ीरो और seven minus five two minus two zero. तो ये हमारा जीरो मैट्रिक्स प्रूव हो गया जो कि राइट हैंड साइड के इक्वल हो जाता है। तो ये हमारा हो जाता है एटीन्थ क्वेश्चन। अब उसके बाद देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ क्या है। इसमें हमने वेरीफाई करना है ए मैट्रिक्स है एक बी मैट्रिक्स है, दोनों को मल्टीप्लाई करके ट्रांसपोज बी, ये हमने एक प्रूव करना है इसको। तो जल्दी से हम देख लेते हैं इनकी वैल्यूज़ क्या है। हमारे क्वेश्चन नंबर जो हमारा नाइनटीन है, नाइनटीन के लिए ए हमारा है माइनस टू फोर फाइव और बी है हमारा वन थ्री माइनस सिक्स। पहले हम क्या करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो ये माइनस टू फोर फाइव है और ये हमारे पास वन थ्री माइनस सिक्स है। अब इसका ऑर्डर हमारे पास थ्री बाय वन है जबकि इसका हमारे पास है वन बाय थ्री। तो थ्री बाय थ्री का एक हमारे पास ए बी का मैट्रिक्स बनेगा, minus two the minus two and minus two three is the minus six and two six the twelve, four one the four, four three the twelve and four six the minus twenty four, five one the five, five three the fifteen and five six the minus thirty. इसका ट्रांसपोज कर दिए अगर हम तो रोज़ को कॉलम में इंटरचेंज कर देते हैं, कॉलम को रोज़ में। तो ये minus two minus six twelve and ये four twelve fifteen twelve minus twenty four, sorry ये हमारा सॉरी यहाँ पे आएगा फाइव फिफ्टीन माइनस थर्टी। ये हमारे पास ए बी आ चुका है ट्रांसपोज करने के बाद, ए बी का ट्रांसपोज, ये ए बी ट्रांसपोज। अब हम पहले ए ट्रांसपोज करेंगे। ए हमारा जो है वो एक कॉलम मैट्रिक्स है, इसको रो में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये हमारा बन जाएगा माइनस टू फोर फाइव और बी ट्रांसपोज हमारा जो बनेगा वन थ्री माइनस सिक्स। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे हम, B transpose A transpose, B है हमारा वन थ्री माइनस सिक्स और ए है हमारा माइनस टू फोर फाइव, तो इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे, वन टू ज़ा माइनस टू हो गया हमारे पास और यहाँ पे बन जाएगा हमारा वन टू ज़ा माइनस टू, ये हमने चेंज कर लिया B transpose, and one four ज़ा फोर, वन फाइव ज़ा फाइव एंड थ्री टू ज़ा माइनस सिक्स, ये ट्वेल्व आ गया, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर एंड सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। तो यहाँ पे कोई हमारी मिस्टेक हुई है, हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हाँ हमारा ट्वेंटी फोर था, यहाँ पे ट्वेंटी फोर था, तो ये हमारा प्रूव हो गया कि A B transpose is equal to B transpose A transpose के जो है यहाँ पे हमारा इक्वल हो जाता है। फाइनली हमारा जो प्रूव हो गया कि ए बी का transpose B transpose A transpose के इक्वल हो गया, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है हमारा ट्वेंटियथ क्वेश्चन। इसमें हमने प्रोजेक्शन कैलकुलेट करनी है दो वेक्टर्स की, तो हम देख लेते हैं जल्दी से इसका answer. Question number twenty two, sorry twenty question. इसमें हम मान लेते हैं ए वेक्टर हमारे पास है, ए वेक्टर हमारे पास है यहाँ पे I cap J cap and B vector हम ले लेते हैं I cap plus J cap. तो हमने प्रोजेक्शन पता करनी है A vector on B vector. तो हमारे पास फॉर्मूला होता है A vector dot B vector and B vector का मैग्नीट्यूड। तो dot product one into one one आ जाएगा and minus one into minus one, B का मैग्नीट्यूड यानी कि one square plus one square, तो ये तो जीरो पॉइंट रूट टू मतलब कि जीरो आंसर आ चुका है हमारा इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू ट्वेंटी का। ट्वेंटी वन देख लेते हैं हम। ट्वेंटी वन तो ईजी है बिल्कुल, इसमें दो वेक्टर्स आपस में पैरेलल हैं और इसमें पी कैलकुलेट करना है हमने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लेते हैं हम। ट्वेंटी वन के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, ए वेक्टर हमको गिवन है यहाँ पे three I cap plus two J cap plus nine K cap and B vector है हमारे पास I cap plus P J cap plus three K cap. तो अगर हम इन दोनों को पैरेलल ले रहे हैं तो इनकी रेशियो ले लेंगे हम इनके कॉफिशिएंट्स की, three over one is equal to two over P is equal to nine over three. तो इनको इक्वेट कर दो, हमारे पास बन जाएगा three P is equal to two और पी की वैल्यू टू बाई थ्री के इक्वल आ जाएगी और ये हमारा जो है आंसर बन जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। देख लेते हैं हम इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जिसमें determine the area of a parallelogram whose adjacent sides हमको गिवन है, A vector and B vector दिया हुआ है। तो दोनों वेक्टर्स हम पहले लिख लेते हैं कि ए वेक्टर हमारे पास है I cap minus J cap plus three k cap and B vector हमारे पास है two i cap minus seven j cap plus k k cap. तो दोनों की क्रॉस प्रोडक्ट हम करवा देते हैं ईजिली, आई जे के। तो हमारे पास यहाँ पे कॉफिशिएंट है वन माइनस वन थ्री और यहाँ पे टू माइनस सेवन वन। तो इसका मैग्नीट्यूड करेंगे तब एरिया आएगा हमारे पास। अब हम पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्या बनेगा हमारे पास, इसको सॉल्व करेंगे तो ये minus one plus twenty one और ये माइनस जे हमारे पास बनेगा one minus six then plus k. इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये हमारे पास बनेगा माइनस सेवन प्लस टू। तो ये हमारे पास बन जाता है twenty i cap and plus five j cap then minus five k cap. इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लेते हैं हम, twenty square plus five square plus minus five square. तो ये बन जाएगा हमारे पास four hundred plus twenty five plus twenty five जो कि रूट फोर फिफ्टी के इक्वल आ जाएगा और ये हमारा जो है एरिया बन जाएगा। तो ये हमारे जो है दो सेक्शन कंप्लीट हो गए। इसके बाद हमारे पास कुछ लॉन्ग जो है सम बच चुके हैं, वो अगली वीडियो में मैं जल्दी अपलोड करूंगा। आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए। ऐसे ही मेरे पास और भी sample paper physics and chemistry के भी आ चुके हैं, वो भी मैं प्लस वन का भी सोल्यूशन जो है मैथ्स का अपलोड करने वाला हूँ। तो Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको उनके पीडीएफ मिल जाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, एग्जाम्स के लिए all the best, keep studying and bye.